एवरीवन कलिनरी डिलाइट्स में आप सबका वेलकम. आज हम बना रहे हैं Singaporian rice. Singaporian rice बनाने के पांच स्टेप्स हैं। सबसे पहले हम स्टेप वन में बॉयल राइस करेंगे। तो चलें हम सबसे पहले बॉईल कर रहे हैं राइस। इसके लिए मैंने डेढ़ कप जो है basmatirice लिए और सॉल्ट में डाल रही हूँ पानी में दो टीस्पून। अब ये सॉल्ट वाले पानी में जब पानी बॉईल होगा तो मैंने राइस डाली। जब राइस फुल्ली बॉईल हो जाएंगे इसके बाद हम इसको छान लेंगे, यानी कि स्ट्रेन कर लेंगे। स्ट्रेन करने के बाद इसको हम साइड पे कर देंगे। सेकंड स्टेप है हम चाउमीन बनाएंगे। चाउमीन बनाने के लिए 200 ग्राम स्पगेटी, एक एक कप कैरेट और कैबेज और आधा कप मैंने कैप्सिकम लिया। अब दो टेबलस्पून ऑयल डाल के ये सारी वेजिटेबल्स इसके अंदर डाल देंगे और इसको फ्राई करेंगे। अब मैं इसके अंदर डालूंगी एक टीस्पून ब्लैक पेपर। हल्का सा फ्राई करने के बाद एक टीस्पून ब्लैक पेपर डाली और तीन चौथाई टी टीस्पून मैंने इसमें सॉल्ट डाला। और उसके बाद मैं इसमें डालूंगी सोया सॉस एक से दो टेबलस्पून। इसके बाद इसको सिर्फ पाँच मिनट या पाँच छः मिनट फ्राई करना है, बिल्कुल ओवर कुक नहीं करना है इसको। उसके बाद मैं स्पगेटी के लिए अब पानी बॉईल कर रही हूँ और अब ये स्पगेटी इसमें डाल रही हूँ चाउमीन के लिए। स्पगेटी जब बॉईल हो जाएगी तो इसको मैं स्ट्रेन कर लूँगी और इसको ठंडे पानी से जो है रिंस करूँगी, यानी कि ठंडे पानी में इसको ठंडा कर लूँगी ताकि आपस में चिपक ना जाए। जब ये ठंडी हो जाएगी उसके बाद मैं इस स्पगेटी को और सारी जो वेजिटेबल फ्राई है इनको मिक्स करके ये मैं रख दूँगी। ये हमारी सेकंड स्टेप था। पहले स्टेप में हमने राइस बॉईल किए थे और सेकंड में मैंने ये चाउमीन यानी कि स्पगेटी और ये रेडी कर लिया है। तीसरा स्टेप है सॉस बनाना, चिकन सॉस। चिकन सॉस बनाने के लिए दो टेबलस्पून ऑयल लिया, इसमें 300 ग्राम मैंने बोनलेस जूलियन कट चिकन डाली है। अब इसके बाद मैं इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट एक टेबलस्पून डालूंगी। उसके बाद फ्राई करूंगी ताकि इसका चिकन का बिल्कुल कलर चेंज हो जाए। सिर्फ इतना फ्राई करूंगी कि सिर्फ कलर चेंज हो जाए। उसके बाद मैं इसमें डाली हूँ आधा टीस्पून ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च आधा टीस्पून। उसके बाद नमक डाला है आधा टीस्पून। चिकन पाउडर मैं यूज़ करूंगी एक टीस्पून इसके अंदर। फिर आधा टीस्पून मैं ओरिगानो डालूंगी और उसके बाद मैंने लाल मिर्चें कुटी हुई डाली हैं एक टीस्पून। उसके बाद सोया सॉस डालूंगी एक से दो टेबलस्पून। इसके बाद हम इस सब के अंदर टोमेटो केचप डालेंगे। टोमेटो केचप एक से दो टेबलस्पून ऐड करेंगे और उसके बाद चिली गार्लिक सॉस डालेंगे एक टेबलस्पून। फिर इसको मिक्स करने के बाद अगर आपको ज़रूरत हो तो कुछ ड्रॉप्स पानी के डालें, इसको कवर करें और चिकन जब तक गलती है तब तक इसको प्रिपेयर करें। जब सॉस प्रिपेयर करेंगे, तीन टेबलस्पून मैंने मायोनीस लिया है और तीन ही टेबलस्पून मैंने केचप लिया है।
इसके बाद मैं इसमें चिली गार्लिक सॉस डालूँगी एक टेबल स्पून। इन सबको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इसके बाद मैं इसके अंदर डालूँगी काली मिर्च, नमक और आ, लाल मिर्च कुटी हुई। ये मैंने काली मिर्च डाली, फिर मैंने नमक डाला है और फिर उसके बाद मैंने ये लाल मिर्च डाल दी कुटी हुई। अब इसको मिक्स करने के बाद केचप की बॉटल के अंदर फिल कर लेंगे। ये हमारा चौथा स्टेप है, यानी कि लेयर्स के बाद हम ये सॉस ड्रिज़ल करेंगे। वो ये हमने प्रिपेयर कर ली है, इसको केचप की बॉटल में डालना है ताकि ये ड्रिज़ल हो सके। अब सर्व करने के लिए सबसे पहले मैंने पहली लेयर राइस की लगाई है जो मैंने बॉईल किए थे। दूसरी लेयर में चाउमीन की लगाऊंगी जो कि मैंने प्रिपेयर किए हुए थे ऑलरेडी, जो कि आपको दिखाए थे। इसके बाद जो चिकन सॉस बनाई थी वो डाली। उसके बाद हम तड़का बनाएंगे इसका। तड़का कैसे बनेगा, ये है चॉप गार्लिक, उसमें हरी मिर्चें हैं, ऑयल है और लाल कुटी कुटी लाल मिर्च है। सिर्फ गार्लिक को गोल्डन ब्राउन करना है। जब ये तड़का प्रिपेयर हो जाए तो ये आपने इसके ऊपर डालना है और उसके बाद खूब सारी सॉस डाल के सर्व करना है। रेसिपी को ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपको कैसी लगी। Thank you for watching my recipe.